Welcome to shorthand vidyalaya. ये dictation 100 वर्ड्स पर मिनट की रहेगी, ठीक है। ये 10 मिनट की डिक्टेशन है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप लोग Telegram से डाउनलोड कर सकते हैं। जो लोग Telegram में अभी तक नहीं जुड़े हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, तो आप लोग ज़रूर जुड़िएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं डिक्टेशन। Ready start. हाल ही में पूर्व राज्यपाल एवं वरिष्ठ साहित्यकार माता प्रसाद जी गुजर गए। वह अनुसूचित जाति की पृष्ठभूमि से आईएएस तक का सफ़र तय करने वाले शुरुआती लोगों में से तो थे ही। उत्तर प्रदेश सचिव के तौर पर राज्य की नौकरशाही का नेतृत्व करने वाले अनुसूचित जाति के पहले व्यक्ति थे। राजनेता के रूप में उनका अतीत भले सरकारी दस्तावेजों में दब जाए, पर एक सहृदय लेखक के रूप में उनकी मौजूदगी न रहे यह मुमकिन नहीं है। वह पांच बार विधायक रहने के अलावा दो बार विधान परिषद के भी सदस्य रहे तथा बहुत ही नम्र, गंभीर, सहज और अध्ययनशील प्राणी थे। माता प्रसाद की गांधीवादी पोशाक के भीतर एक दलित लेखक जी रहा था। एक प्राथमिक शिक्षक के जीवन से उठकर उन्होंने जब राजनीति में प्रवेश किया तब कांग्रेस का दौर था। उनके आदर्श बाबू जगजीवन राम ने दलित समस्या पर हरिजन समस्या नाम से पुस्तक लिखी थी। खुद माता प्रसाद ने 1948 में हरिजन ग्राम्य गीत संग्रह प्रकाशित कराया था। पर 1982 के बाद जब कांशीराम की बहुजन राजनीति ने पांव पसारने आरंभ किए, 1991 के शताब्दी वर्ष में अंबेडकर रचनावली छपकर आने लगी, शोध कार्य होने लगे, मूकनायक और बहिष्कृत भारत के संपादकीय विचारों का फैलाव हुआ, दलित लेखन की सोद्देश्यता स्पष्ट होने लगी। तब माता प्रसाद ने भी अपने लेखन को गांधीवाद से आम्बेडकरवाद की ओर मोड़ दिया।
राजभवन की विशेष सुविधाएं भोगने वाले माता प्रसाद पैदल चलकर, रिक्शे पर बैठकर साहित्यिक आयोजनों में पहुंचते थे। बिना किसी मानदेय की अपेक्षा किए वह वहां अपने मूल्यवान विचार व्यक्त किया करते थे, नए लेखन का संज्ञान लेते थे और उन्हें सम्मान प्रोत्साहन भी देते थे। पूर्वांचल विश्वविद्यालय जौनपुर ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में कबीर पर एक राष्ट्रीय संगोष्ठी आयोजित की थी। आयोजन के बाद हम निकले तो माता प्रसाद जी ने इन पंक्तियों के लेखक से कहा, मेरा घर यहाँ पास ही मछली शहर में है। मैं चाहता हूँ आप मेरे साथ मेरे घर चलें और रात रुकें। उनका आग्रह टाला नहीं जा सका। अगले दिन उनकी आत्मकथा झोपड़ी से राजभवन का जिक्र करते हुए मैंने जब पूछा कि वह झोपड़ी कहाँ है तो उन्होंने कहा, मेरी तो झोपड़ी भी नहीं है, यह घर मेरे पिता की ननिहाल है। माता प्रसाद का परिवार चमड़ा कारीगर था। आत्मकथा में जिक्र किया है माता प्रसाद को जनाब रऊफ जाफरी साहब ने अध्यापन छोड़कर हरिजन समाज कल्याण विभाग में सोशल वर्कर बनने की सलाह दी थी और यही रास्ता उन्हें बाबू जगजीवन राम की मार्फत कांग्रेसी राजनीति की ओर ले गया। ऐसा ही मोड़ डॉक्टर धर्मवीर के जीवन में भी आया था। माता प्रसाद की तरह डॉक्टर धर्मवीर भी बाबू जगजीवन राम के पास गए थे, पर टिकट के लिए नहीं, बल्कि यह कहने के लिए कि आप ऐसी कोई संस्था खड़ी कर दें जिससे मेरी रोजी रोटी चल जाए तो मैं आईएएस की नौकरी छोड़कर ताउम्र साहित्य सेवा करूं। माता प्रसाद जैसे शिखर व्यक्तित्व के साथ हमारे समाज ने किस तरह का व्यवहार किया, वह वहाँ वर्णित दो घटनाओं में समझ में आ जाएगा। पहली घटना का जिक्र डॉक्टर एन सिंह द्वारा तैयार किए गए माता प्रसाद के अभिनंदन ग्रंथ में है।
बतौर विधायक वह एक बार अपने क्षेत्र के दौरे पर थे। एक गांव में उनका रात्रि विश्राम एक सवर्ण कार्यकर्ता के घर पर था। भोजन बने तब तक वह जनसंपर्क के लिए पास की दलित बस्ती में चले गए। एक परिवार के बच्चों, खासकर लड़कियों को उन्होंने अध्ययन और साफ सफाई के बारे में बताया। वहाँ उन्होंने एक युवक से पूछा कि तुम्हारा दूसरा भी कहाँ है? उसने बताया कि आज हमारे गांव में कांग्रेस का एक बड़ा नेता आया है। वह नेता हमारी जाति का है। वह पंडित जी के घर खाना खाएगा। सो भाई नेताजी के खाने के लिए बर्तन पहुंचाने गया है। दूसरी घटना वर्ष 2000 के इंग्लैंड दौरे की है, जिसका गवाह इन पंक्तियों का लेखक भी था। प्रवासी भारतीयों की एक संस्था ने बर्मिंघम में मायावती के व्याख्यान का आयोजन किया था। प्रतिनिधि बस से सवार होकर लंदन से बर्मिंघम रवाना हुए। रास्ते में हमने शेक्सपियर का जन्म स्थान देखा। बर्मिंघम में मायावती बगैर पर्चे के ढाई घंटे तक बोलती रही। माता प्रसाद दर्शक दीर्घा की पहली पंक्ति में बैठे थे। भाषण में मायावती ने बीपी सिंह और रामविलास पासवान जैसे राजनीतिक विरोधियों पर करारे कटाक्ष किए। चूंकि कांग्रेस के टिकट पर घोसी सीट से मायावती के खिलाफ चुनाव लड़ चुके माता प्रसाद कांग्रेसी वेशभूषा में सामने ही बैठे थे, लिहाजा मायावती ने उनकी ओर उंगली उठाते हुए बेहद आपत्तिजनक भाषा में उन्हें भी खरी खोटी सुनाई। यही नहीं, भाषण के बाद रात्रि भोजन के दौरान सुरक्षा गार्डों से घिरी मायावती ने वहां मौजूद दलित लेखकों से बातचीत करने की इच्छा भी नहीं दिखाई। अमेरिका ने आखिरी बार जब ईरान के साथ परमाणु समझौते पर बातचीत करने की कोशिश की थी, तब इजराइल सरकार ने बेहद मुंहफट किस्म की और आक्रामक प्रतिक्रिया जताई थी। वर्ष 2015 के बहुत पहले से जब ईरान का अमेरिका और दूसरे शक्तिशाली देशों का ईरान के साथ परमाणु समझौता हुआ था, इजराइल इस तरह के किसी समझौते को ऐतिहासिक गलती बताने की भविष्यवाणी कर रहा था। लेकिन विगत शुक्रवार को बाइडन प्रशासक ने जब यह औपचारिक घोषणा की कि वह परवर्ती ट्रंप प्रशासन के समय तोड़ दिए गए परमाणु समझौते को पुनर्जीवित करने की कोशिश में हैं, तब न तो यरूशलेम से इस पर कोई तीखी प्रतिक्रिया आई और न ही सऊदी अरब व संयुक्त अरब अमीरात जैसे देशों से। खाड़ी देश भी ईरान के साथ अमेरिका के परमाणु समझौते के विरोधी हैं, हालांकि उनका विरोध उतना तीखा नहीं है। बाइडन प्रशासन के रुख पर ईरान के क्षेत्रीय विरोधियों की खामोशी के पीछे निराशावाद के साथ साथ अमेरिकी फैसले के खिलाफ पर्दे के पीछे उनके दबाव की राजनीति भी छिपी हो सकती है। इजराइल, सऊदी अरब और अमीरात अब भी ईरान के प्रति सशंकित हैं और उन्होंने अमेरिका को संदेश दिया है कि वे ईरान के साथ परमाणु समझौते को पुनर्जीवित करने के उनके फैसले के पक्ष में तभी होंगे जब यह पिछले समझौते से अलग होगा, जैसा कि इसमें ईरान के परमाणु तथा प्रक्षेपास्त्र कार्यक्रम पर अंकुश लगाने, दूसरे देशों पर उन्हें हस्तक्षेप करने से रोकने तथा इराक, लेबनान, यमन तथा दूसरे देशों के लड़ाकों को मदद देने की उसकी नीति पर लगाम लगाने जैसे प्रावधान होंगे। स्टॉप।